हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। दोस्तों, ये वीडियो हमारा बिहार दरोगा यानी कि एसआई भर्ती 2023 का सेट नंबर 11 है, जिसमें हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस हुआ बिहार स्पेशल के जीके के प्रश्नों को कवर करेंगे। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्स्टेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें, ताकि Bihar SI भर्ती 2023 में आप लोग इसके पीटी एग्जाम में अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, राइट आंसर होगा इसका वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? तो एक सौ इकसठवां स्थान आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? राइट आंसर होगा एक सौ छब्बीसवां स्थान। इंडेक्स से सूचकांक से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे आते हैं दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? तो 126वें स्थान पर है। किस स्थान पर? 126वें स्थान पर। यानी दो चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 और वैश्विक शांति सूचकांक 2023 दोनों में भारत 126वें स्थान पर है। अगला क्वेश्चन है, मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता? राइट आंसर होगा प्रियन सेन ने। किसने? प्रियन सेन ने। आगे चलेंगे हम लोग, मिसेज यूनिवर्स इंडिया 2023 का ताज किसे मिला? तो माधुरी पटेल को मिला है। किसे? माधुरी पटेल को। ध्यान रखेंगे आप लोग, एक बार रिवीजन जरूर करेंगे। करंट के क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट होते हैं, इसलिए रिवीजन जरूरी होता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 जीता? तो रवि कन्नन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता? तो नोवाक जोकोविच ने जीता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 में पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता? तो ये भी नोवाक जोकोविच ने ही जीता है। दोनों ध्यान रखेंगे, फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 और ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 दोनों में पुरुष वर्ग का खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता है। अगला क्वेश्चन है, फुटबॉल टूर्नामेंट संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीता? तो कर्नाटक ने जीता है। नेक्स्ट देखेंगे, फुटबॉल टूर्नामेंट संतोष ट्रॉफी 2023 की उपविजेता टीम कौन सी है? तो मेघालय। ध्यान रखेंगे, संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब कर्नाटक ने जीता है, उप विजेता मेघालय रहा है। फुटबॉल दोस्तों क्वेश्चन ये पलट भी दिया आता है, संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो फुटबॉल से संबंधित है, इसलिए पहले लिख दिया गया फुटबॉल टूर्नामेंट संतोष ट्रॉफी 2023। आगे चलेंगे हम लोग, अगला क्वेश्चन दोस्तों, रणजी ट्रॉफी 2023 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रणजी ट्रॉफी 2023 की विजेता टीम कौन सी है? तो सौराष्ट्र रही है। और रणजी ट्रॉफी 2023 की उप विजेता टीम कौन सी रही? बंगाल रही। दोनों ध्यान रखेंगे, उप विजेता और उप विजेता। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में शीर्ष स्थान पर कौन सा शहर रहा? तो इंदौर रहा। आप लोग जानते हैं स्वच्छता में दोस्तों ये नंबर वन पे बना हुआ है। अगला क्वेश्चन, अड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे मिला? तो गंगूबाई काठियावाड़ी को मिला। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे मिला? गंगूबाई काठियावाड़ी को। अगला क्वेश्चन है, ब्रिक्स आप लोग जानते हैं, V R I C S Brazil, रूस, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ? तो ये जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में किया गया है। और ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो रूस में किया जाएगा। ध्यान रखेंगे दोनों। आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023, most important question, G twenty शिखर सम्मेलन 2023 की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो भारत के द्वारा की गई, आप लोग जानते हैं। और इसका जो है लोगो था खिलता हुआ कमल, थीम थी वसुधैव कुटुंबकम। प्रगति मैदान नई दिल्ली में दोस्तों इसका आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2024 की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो ब्राजील के द्वारा किया जाएगा। दोनों ध्यान रखेंगे, तेईस की अध्यक्षता भारत के द्वारा की गई है और चौबीस की ब्राजील के द्वारा की जाएगी। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 किसे दिया गया? तो जॉर्जी गोस्पोदिनोव को दिया गया है। किसे? जॉर्जी गोस्पोदिनोव को अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023। अगला क्वेश्चन, बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो इंडोनेशिया में किया गया। ASEAN A S E A N, इसका आप लोग फुल फॉर्म कमेंट करके बताएंगे। कमेंट जरूर कीजिए दोस्तों, महत्वपूर्ण क्वेश्चंस पे ही कमेंट बोला आता है। और जब दोस्तों आप लोगों को कमेंट करना होता है तो सबसे पहले क्वेश्चंस को याद करते हैं, याद नहीं होता तो सर्च करते हैं, सर्च करने के बाद में कमेंट में डालते हैं। ऐसा करने से ऐसे क्वेश्चन से आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा दिनों तक प्रिपेयर रहते हैं। नेक्स्ट है आई I F A 2023, ये ऑस्कर पुरस्कार है दोस्तों, में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया? दृश्यम टू को दिया गया। किसे? दृश्यम टू को। अगला क्वेश्चन, फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता? Nandini Gupta. Most important question है, फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता? नंदिनी गुप्ता ने। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, टाटा आईपीएल 2023 का फाइनल किस टीम ने जीता? तो चेन्नई सुपर किंग्स ने जीता, ध्यान रखेंगे। और आईपीएल 2023 की उपविजेता टीम कौन सी रहे? गुजरात टाइटंस रहा है, दोनों ध्यान रखेंगे। विजेता चेन्नई सुपर किंग्स और उपविजेता गुजरात टाइटंस। नेक्स्ट, हाल ही में 2023 में शांति का नोबेल पुरस्कार किसे मिला? तो नरगिस मोहम्मदी को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 किसे दिया गया? हाल ही में किसे साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 दिया गया? तो प्रिया ए एस को दिया गया है। किसे? प्रिया ए एस को। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली ड्रोन पुलिस यूनिट की शुरुआत किस शहर में की गई है? तो चेन्नई में की गई है। कहाँ पे? चेन्नई में की गई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन आप लोग जानते होंगे दोस्तों, यूडीआई, यूडीआई वेबसाइट का नाम है कि नए सीईओ कौन बने हैं? तो अमित अग्रवाल हैं। कौन है? अमित अग्रवाल हैं। Unique identification authority of India इसका पूरा नाम है। नेक्स्ट, बत्तीसवां सरस्वती सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? शिव शंकरी को किया गया है। नेक्स्ट, विश्व की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा कहाँ स्थापित की गई? नई दिल्ली में। कहाँ पे? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023 में भारत का भारत किस स्थान पर रहा? ये क्वेश्चन थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, तो एक सौ सत्ताईसवें स्थान पर रहा है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023 में भारत।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में 2023 का अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो क्लोडिया गोल्डिन को दिया गया। किसे? क्लोडिया गोल्डिन को हाल ही में 2023 का अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों एशियन गेम्स 2023, ध्यान दीजिएगा एशियन गेम्स 2023 कहाँ आयोजन का आयोजन कहाँ हुआ? तो हांगझोउ चीन में किया गया, हाल ही में आप लोग जानते होंगे। नेक्स्ट है नाटो शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित किया गया? तो विलनियस लिथुआनिया में किया गया है। नाटो का पूरा नाम है नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन। नेक्स्ट, हाल ही में किसने लीपजिंग बुकर पुरस्कार 2023 जीता है? तो मारिया स्टेपानोवा ने जीता है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ? तो हिरोशिमा जापान में किया गया है। हाल ही में उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ? तो हिरोशिमा जापान में किया गया है। चलेंगे थोड़ा सा पीडीएफ के बारे में बात करेंगे दोस्तों, पुनः हम लोग क्वेश्चन की ओर चलेंगे। पीडीएफ है सबसे पहले दोस्तों Bihar SI का लगा हुआ है, इसमें पंद्रह पीडीएफ के जरिए हम लोग इसके पूरे दोस्तों पाठ्यक्रम को कलेक्ट कर रहे हैं, यानी कि कंप्लीट कर रहे हैं। पीडीएफ पूरी तरह से दोस्तों रेडी है आपके पीटी एग्जाम के लिए। लास्ट में आया हुआ दोस्तों बिल्कुल करंट अपडेटेड है। फिफ्टी रुपीज़ इसकी दोस्तों पेड फीस रखी गई है। अगर आप चाहें तो नीचे हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आप मैसेज करके जुड़ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों बिहार एसएससी टेन प्लस टू दो हज़ार तेईस आप लोग जानते हैं लगभग फरवरी में इसका एग्जाम है। इसमें दोस्तों जो जीके जीएस current affairs जिसमें जनरल साइंस भी शामिल है के पाठ्यक्रम को 25 पीडीएफ के जरिए तैयार किया जाएगा। अगर आप चाहते हैं दोस्तों तो व्हाट्सएप पर मैसेज करके जुड़ सकते हैं। इसकी भी पेड फीस फिफ्टी रुपीज़ रखी गई है। नेक्स्ट है दोस्तों एसएससी जीडी दो हज़ार तेईस चौबीस, आप लोग जानते हैं बीस फरवरी से इसका एग्जाम हो रहा है। इसमें दोस्तों जो सामान्य ज्ञान है, सामान्य विज्ञान है, करंट अफेयर्स और हिंदी है, इसके दोस्तों पीडीएफ पच्चीस पीडीएफ के द्वारा पूरी तरह से कंप्लीट करवाए जाएंगे। अगर आप चाहते हैं तो फिफ्टी रुपीज़ पेड फीस रखी गई है, आप लोग मैसेज करके जुड़ सकते हैं। इसमें जो दोस्तों मैथ व रीजनिंग के पोर्शन है उनको पीडीएफ के जरिए नहीं किया जाएगा, क्योंकि आप लोग जानते हैं उसके लिए आप लोगों को वीडियोस देखने पड़ेंगे, प्रैक्टिस करना होगा। लास्ट पीडीएफ यूपीपीएससी आरओ आरओ का लगा हुआ है, जिसके पीटी एग्जाम दोस्तों दो पेपर करवाए जाएंगे। 140 क्वेश्चन का आपका सामान्य अध्ययन होगा, 60 क्वेश्चन का आपका हिंदी होगा। ये दोनों पीडीएफ दोस्तों टोटल 40 सेट के जरिए पूरी करवाए जाएंगे। अगर आप दोस्तों चाहते हैं तो हंड्रेड रुपीज़ इसकी फीस रखी गई है, आप लोग व्हाट्सएप पर मैसेज करके जुड़ सकते हैं। कंबाइन नहीं दिया जा सकता दोस्तों, कारण यह है कि किसी में क्वेश्चंस के लेवल अलग हैं, किसी में साइंस थोड़ा ज़्यादा है, किसी में कम है। इन सभी कारणों से दोस्तों कंबाइन नहीं किया जा सकता और हम लोग किसी भी क्वेश्चन पे रिस्क नहीं ले सकते। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नीचे दोस्तों हमारा व्हाट्सअप नंबर लगा हुआ, आप लोग मैसेज करके जुड़ सकते हैं। क्वेश्चन है अगला, वर्ष 2023 का लोकमान्य तिलक पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किया गया है। नेक्स्ट, तीन ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र भारतीय संगीतकार कौन है? रिक्की केज हैं। अगला क्वेश्चन, हाल ही में व्यास सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया? डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को किया गया है। मोस्ट वन करंट के क्वेश्चन है दोस्तों। Next, Mathrubhumi book of the year 2023 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? डॉक्टर पैगी मोहन को किया गया है। आगे चलेंगे हम लोग।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन सा बना है? तो कोल्लम है, जो कि केरल राज्य में पड़ता है। और last question, second last question दोस्तों करंट का है, क्रिकेट विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता? ये बताने की जरूरत नहीं, आप लोग जानते हैं ऑस्ट्रेलिया ने जीता इंडिया को हरा के। लास्ट में 19 नवंबर, ये ध्यान रखिएगा, 19 नवंबर 2023 को इसका फाइनल खेला गया था नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में, जिसमें छः विकेट से दोस्तों इंडिया इस फाइनल मुकाबले में दोस्तों ऑस्ट्रेलिया से हार गया था। ध्यान रखेंगे, रोहित शर्मा कप्तान थे, भी ध्यान रखेंगे। भारत के 10 शहरों में आयोजित किया गया था, टोटल 48 मैच खेले गए थे। ये सारे फैक्ट हैं जो कि पूछे जा सकते हैं कभी। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने लाडली लक्ष्मी 2.0 नामक योजना को शुरू किया है? तो मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। ये थे दोस्तों करंट के क्वेश्चन। अब थोड़े क्वेश्चन दोस्तों हम लोग यहाँ पे बिहार स्पेशल से देखेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन है, बिहार में फाग राग के गीतों की रचना किसने की? राइट आंसर होगा नवल किशोर सिंह ने। अगला क्वेश्चन है, बिहार का सर्वाधिक लोकप्रिय सत्याग्रह कौन सा है? तो चंपारण सत्याग्रह है। नेक्स्ट, बिहार में गया नगर किस नदी के तट पर स्थित है? तो फल्गु नदी के तट पर। अगला क्वेश्चन है, बिहार में नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किस सम्राट के प्रयासों से हुई थी? तो कुमार गुप्त प्रथम के प्रयासों से। और अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बिहार के प्रथम महाकवि कौन है? तो विद्यापति हैं। ध्यान रखेंगे आप लोग, कौन है? विद्यापति हैं। Second last question Bihar GK से, बिहार में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो 40 है। और बिहार में राज्यसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो 16 है। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें व चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.